हेलो एवरीवन, आप लोग देख रहे हैं EXAMwale और हम लोग आपके लिए साइंस की सीरीज़ में एक नया set लेकर आए हैं जो जिसमें साइंस के 25 एमसीक्यू होंगे और जो आपके आगामी परीक्षाओं में काफ़ी सहायता करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं। तो आज का हमारा पहला क्वेश्चन है कि रक्त के थक्के की स्थिति का पता लगाने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? तो इसका ऑप्शन हो जाएगा ए, सोडियम 24। सोडियम 24 जो है एक सोडियम का आइसोटोप यानी कि समस्थानिक है और इसका प्रयोग रक्त का जो भी धमनी या शिरा में जो भी रक्त का थक्का जम जाता है उसको पता लगाने में किया जाता है। हमारा अगला क्वेश्चन है कि लोहे पर जंग लगना किसका उदाहरण है? तो लोहे पर जो जंग लगना है वो ऑक्सीकरण का उदाहरण है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जली जलीय NaOH से भरी परख नलियों के विलयन में विभेद किया जा सकता है, मतलब कैसे विभेद किया जा सकता है एक्वस अगर NaOH या कास्टिक सोडा हो तो। <clears throat> इसमें हमारा जो ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा बी, लाल लिटमस द्वारा, क्योंकि जो हमारा लाल लिटमस पेपर है वो अगर हम क्षार में डुबाते हैं तो वो नीला हो जाएगा और जो NaOH है वो एक क्षारीय विलयन बनाएगा। चौथा क्वेश्चन है कि प्रोड्यूसर गैस किसका मिश्रण होता है? तो प्रोड्यूसर गैस जो है हमारा वो कार्बन मोनोऑक्साइड और नाइट्रोजन गैस का मिश्रण होता है। पांचवा क्वेश्चन हमारा है कि निम्न में से कौन सा तत्व सर्वाधिक विद्युत ऋणात्मक है? तो इसमें हो जाएगा हमारा ऑप्शन बी यानी कि फ्लोरीन। फ्लोरीन जो है आवर्त सारणी में सबसे विद्युत ऋणात्मक तत्व भी है। अगर हम आवर्त सारणी में ऋणात्मकता की बात करते हैं तो आवर्त में बाएं से दाएं जाने पर जो विद्युत ऋणात्मकता है वो बढ़ती है और <clears throat> अगर हम समूह यानी वर्ग या जो हमारा ग्रुप है उसमें अगर हम नीचे से ऊपर जाते हैं तो विद्युत ऋणात्मकता बढ़ती है। और अगर हम फ्लोरीन की बात करें तो फ्लोरीन जो है हमारा आवर्त सारणी में जो सत्रहवां ग्रुप है उसमें रहता है और इसका परमाणु क्रमांक नौ है।
छठा नंबर क्वेश्चन है कि <clears throat> प्रयोगशाला में तैयार किया गया पहला कार्बनिक यौगिक कौन है? तो प्रयोगशाला में सबसे पहले यूरिया को तैयार किया गया था और यूरिया का जो फॉर्मूला होता है, केमिकल फॉर्मूला, वो होता है N H two C O N H two. सातवां नंबर हमारा क्वेश्चन है कि बिजली से लगी आग बुझाने में किसका प्रयोग किया जाता है? तो जो बिजली से लगी आग होती है उसको बुझाने में जो है पायरीन अग्निशामक या पायरीन एक्सटिंग्विशर का प्रयोग किया जाता है। और ये जो पायरीन एक्सटिंग्विशर है इसमें कार्बन टेट्राक्लोराइड यानी सी सी एल फोर का उपयोग किया जाता है। पायरीन नाम इसका इसलिए पड़ा क्योंकि कंपनी जो पायरीन थी वो सबसे पहले इस नाम से अपना पेटेंट बनवा ली और तभी से सबसे पहले इसी ने कार्बन टेट्राक्लोराइड का प्रयोग करके ये जो अग्निशामक है उसको बनाई थी और तब से ये पायरीन नाम प्रचलित हो गया। और जो ये कार्बन टेट्राक्लोराइड है ये <clears throat> हवा से भारी होता है और जब ये अग्निशामक से बाहर निकलता है तो झाग के रूप में आग पे बैठ जाता है और उसका ऑक्सीजन से संपर्क तोड़ देता है। हमारा आठवां नंबर क्वेश्चन है कि फलों का मधुर स्वाद किसके कारण होता है? तो फलों का जो मधुर स्वाद है वो फ्रक्टोज के कारण होता है और फ्रक्टोज में हमारा दो अणु ग्लूकोज होते हैं, यानी कि C six O twelve H six, इसमें दो अणु ग्लूकोज के होते हैं। हमारा नौवां नंबर क्वेश्चन है कि खाद्य संरक्षण में किसका प्रयोग किया जाता है? तो खाद्य संरक्षण में जो है वो बेंजोइक एसिड का प्रयोग किया जाता है। दसवां नंबर हमारा क्वेश्चन हो जाएगा कि फुट एंड माउथ रोग किसके कारण होता है? तो जो फुट एंड माउथ रोग है वो विषाणुओं के कारण होता है, यानी कि इसका कारक वायरस है और ये जो है <clears throat> मवेशियों में होता है ये रोग। हमारा ग्यारह नंबर क्वेश्चन हो जाएगा कि बीज किससे विकसित होता है? तो बीज जो है वो बीजांडों से विकसित होता है। बीज हमारा जो है वो बीजांडों से विकसित होता है। जैसे कि जो हमारा फूल का जो स्त्री वाला जो पोर्शन होता है, स्त्री का जो भाग होता है, उसमें एक ये जो आगे का पार्ट होता है वर्तिकाग्र होता है, वर्तिका आती है और इसमें जो अंदर बीजांड होते हैं वहीं से हमारा जो है बीज विकसित होता है।
फल को पकाने वाला प्राकृतिक हार्मोन कौन है? तो फल को जो पकाने वाला हार्मोन है वो है हमारा एथिलीन। ठीक। तेरह नंबर क्वेश्चन है कि माइटोकॉन्ड्रिया की खोज किसने की थी? तो माइटोकॉन्ड्रिया की खोज सबसे पहले अल्टमैन ने की थी और इसका नामकरण जो है वो बेंडा ने किया था। ठीक। और अगर हम डी दुबे की बात करते हैं तो डी दुबे ने हमारा लाइसोसोम की खोज किया था और लाइसोसोम को हम आत्मघाती थैली के नाम से भी जानते हैं, सुसाइडल बैग। और जो माइटोकॉन्ड्रिया है इसको <clears throat> पावर हाउस ऑफ सेल कहा जाता है, इसको पावर हाउस ऑफ सेल भी कहते हैं। ठीक है। पैलेट जो हैं उन्होंने पैलेट जो हैं इन्होंने राइबोसोम की खोज की थी जिसमें प्रोटीन का निर्माण होता है। और जो हमारे टी बोवेरी हैं इन्होंने तारक काय या सेंट्रोसोम की खोज किया था। हमारा चौदह नंबर क्वेश्चन है कि कैंसर संबंधी रोगों का अध्ययन कहलाता है। तो जो कैंसर संबंधी रोग होते हैं उनको उस, उसको ऑन्कोलॉजी कहते हैं। पंद्रह नंबर क्वेश्चन है कि हीमोफीलिया में होता है, मतलब हीमोफीलिया में क्या लक्षण होता है? तो हीमोफीलिया में सबसे पहला कि जो हमारा रक्त है उसका थक्का नहीं बन पाता है। और ये जो हीमोफीलिया है ये एक हमारा जो अनुवांशिक रोग होता है वो है। लवडव ध्वनि किसकी क्रिया के कारण उत्पन्न होती है? तो लवडव ध्वनि हृदय की क्रिया के कारण उत्पन्न उत्पन्न होती है। जो हृदय का स्पंदन होता है, यानी कि जो हृदय धड़कता है, इसको <clears throat> biology में लवडव का नाम दिया गया है। सत्रह नंबर क्वेश्चन है कि इनमें से वसा में कौन विलेय नहीं होता है? तो वसा में जो है वो विटामिन बी विलेय नहीं होता है। विटामिन बी और सी ये दोनों वाटर सोल्यूबल विटामिन है, ये केवल पानी में विलय होते हैं। जबकि एफ जो ए और डी, ई और साथ में के ये हमारे फैट सॉल्यूबल विटामिन है और ये केवल फैट में विलय होते हैं।
अठारह नंबर क्वेश्चन है कि पाँच जगत वर्गीकरण किसने किया था? तो जो पाँच जगत का वर्गीकरण है वो सबसे पहले विटकर ने किया था। विटकर ने 1969 में ये वर्गीकरण किया, जिसमें मोनेरा, प्रोटिस्टा <clears throat> और जो प्लांट, फंजाई और एनिमल आए। इससे पहले जो लिनियस का वर्गीकरण किया था, उन्होंने द्विजगत का वर्गीकरण किया था, जिसमें पादप और जंतु थे, ठीक। और जो विटकर का वर्गीकरण है वो अब तक सर्वमान्य है। जो हमारा उन्नीस नंबर क्वेश्चन है, <clears throat> रॉकेट किस सिद्धांत पर कार्य करता है? तो जो रॉकेट है वो न्यूटन के तीसरे नियम पर कार्य करता है। तो तीसरा नियम <clears throat> क्या है कि प्रत्येक क्रिया के बराबर एवं विपरीत प्रतिक्रिया होती है और ये जो क्रियापथ होता है वो एक सरल रेखा होता है। तो जो रॉकेट होता है उसके पीछे से बहुत तेज़ी से नोजल द्वारा जो ईंधन का दहन होता है और जलवाष्प या धुआँ छोड़ा जाता है, उसी से रॉकेट को गति प्रदान होती है। बीस नंबर क्वेश्चन है कि भू स्थिर उपग्रह का आवर्त काल कितना होता है? तो भू स्थिर उपग्रह यानी कि जियो सिंक्रोनाइज या जियो स्टेशनरी सैटेलाइट, तो इसका आवर्त काल जो होता है चौबीस घंटे का होता है। और ये पृथ्वी के साथ साथ, जैसे कि पृथ्वी अपना जो एक चक्कर, एक घूर्णन है वो चौबीस घंटा में पूरा करती है और उसका जो घूर्णन की दिशा है वो पश्चिम से पूर्व है। उसी तरह जो भू स्थिर उपग्रह हैं ये भी चौबीस घंटा में पृथ्वी का एक चक्कर लगाते हैं और इनकी भी दिशा जो होती है पश्चिम से पूर्व की तरफ होती है। और इसीलिए ये कहीं भी एक स्थान पे पृथ्वी के साथ साथ चलते हुए प्रतीत होते हैं, इसीलिए इनका नाम जियो स्टेशनरी या भू स्थिर उपग्रह पर पड़ा है। और इनकी ऊंचाई की जो बात की जाए, जो इनकी कक्षा की ऊंचाई होती है वो करीब करीब छत्तीस हज़ार, ये एग्जैक्ट डाटा नहीं है, ये लगभग छत्तीस हज़ार होता है, वो एग्जैक्ट डाटा पैंतीस हज़ार नौ सौ समथिंग है। इक्कीस नंबर जो क्वेश्चन है, पूर्ण विकिरण उत्तापमापी किस सिद्धांत पर आधारित है? तो पूर्ण विकिरण उत्तापमापी बहुत ऊँचे तापों को मापने के लिए इसका प्रयोग किया जाता है और ये जो है स्टीफेंस के नियम पे कार्य करता है। तो स्टीफेंस का नियम क्या है कि किसी भी पिंड जिससे ऊर्जा निकल रहा है तो उसकी ऊर्जा की क्षमता परम ताप के चतुर्थ घात के समानुपाती होती है, यानी कि E directly proportional to T के पावर फोर। तो E is equal to यहाँ पे सिग्मा टी के पावर फोर हो जाता है, जहाँ पे ये जो सिग्मा है ये <clears throat> Stephen constant इसको बोला जाता है और यही स्टीफन का नियम है। और पूर्ण विक्रम उत्तापमापी की अगर बात करेंगे तो ये बहुत ऊंचे तापमान यानी कि 800 डिग्री सेंटीग्रेड 900 डिग्री सेंटीग्रेड से ऊपर के तापमान को मापने में इसका प्रयोग किया जाता है। अधिकतर इससे तारों या सूर्य का ताप या ये मतलब बड़े-बड़े <clears throat> टेम्परेचर वाली वस्तुओं का तापमान ज्ञात किया जाता है। बाईस नंबर हमारा जो क्वेश्चन है वह है कि वह चिकित्सा परीक्षण जिसमें पराश्रव्य ध्वनि का उपयोग किया जाता है। तो पराश्रव्य ध्वनि यानी कि अल्ट्रासाउंड, इसका उपयोग जो है सोनोग्राफी, जिसको आम भाषा में अल्ट्रासाउंड भी कहा जाता है, ठीक, इसका उपयोग पराश्रव्य ध्वनि की उसी में किया जाता है। तेईस नंबर क्वेश्चन हो जाएगा कि प्रत्यावर्ती धारा को दिष्ट धारा में परिवर्तित करने वाली युक्ति को क्या कहते हैं? तो जो हमारा <clears throat> प्रत्यावर्ती धारा को दिष्ट धारा में परिवर्तित करता है वो है रेक्टिफायर, यानी कि इसको हिंदी में दिष्टकारी, दिष्टकारी भी कहा जाता है, ठीक। हमारा चौबीस नंबर क्वेश्चन है कि विद्युत मोटर किस सिद्धांत पर कार्य करता है? तो जो विद्युत मोटर है वो फैराडे के नियम पर कार्य करता है। जो फैराडे का नियम है उसमें बताया गया है कि किसी भी बंद कुंडली में अगर चुंबकीय फ्लक्स का जो मान है वो परिवर्तित किया जाए तो एक विद्युत वाहक बल यानी कि E M F electromo electromotive force उत्पन्न होता है और ये जो इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स है ये यांत्रिक कार्य कराने में मदद करता है, इसलिए विद्युत मोटर फैराडे के नियम पर कार्य करता है। पच्चीस नंबर जो हमारा क्वेश्चन है कि फेदोमीटर का उपयोग किसे नापने में किया जाता है? तो फेदोमीटर का उपयोग जो है वो समुद्र की गहराई मापने में किया जाता है, तो हमारा ऑप्शन सी हो जाएगा, ठीक है। तो आज के लिए दोस्तों हमारा जो set था साइंस के लिए वो यहीं तक है। तो कल हम आपसे फिर मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद।